यह कहानी जगदिस बंचायत की सोहरा गाउं की है जो कि प्राड़ी परखन के कठी हाल जिलामी पड़ता है इस स्कुल में कुल बच्चे 410 हैं और सिक्षक 13 हैं इस स्कुल में सोचाले नहीं रहने के कारण बच्चे लोग सोच के लिए दुसरे कहां जाते हैं और इस स्कुल में भवन नहीं रहने के कारण ये बच्चे लोग ये प्र के नीचे बैठके परहाई करते हैं और समय से पहले छुटी हो जाते हैं जिन्में की बच्चे को परपरहाई में बुरा असर पड़ता है यहाँ पर ना सुचाले का सुविदा है नमदे बोजंग का सुविदा है ने स्टुजेंट को बैठने की सुविदा है लेटरिंग नहीं है बेंक्स नहीं है प्लेट नहीं है जग नहीं है ग्रस नहीं है बिल्दिंग नहीं है आप पहरते हैं भी कैसे दूप से दूप में बढ़ते ही। अगर एक तीस दिन का भी रहता है कि पचीस दिन का भी रहता है तो दो से तीन दिन खिलाता है। अगर पढ़ता है पढ़ता है नए बाके सब बच्चे को गंदी की साफ करवाता है। जो भवन नहीं बन दा इसमें क्या करल है। जमीन नहीं है। भवन बनने के लिए पैसा उसा आया है क्या। इसके जमीन पर बनाएंगे भवन। जमीन ही नहीं है तो भवन किस पर बनाएंगे। परहाने के लिए जगें नहीं है, रूम में ही है। आ करेंगे। अच्छे हमारे देखते तो है क्यों नहीं है। जमीन एक भू भी नहीं है। कोई भी सरकारी आग्मी आपकी इसकुर में आया का आता है किने कभी। तो लोग उसने बोल के जाता है। जितने भी हमारे वीडियो को देख रहे हैं, जिन पर आप हमारे मदद कर सकते हैं। जिला सिक्षा फद्धी कारी का नमर है। चरानवे तीन टिर्पल जीरो संतावनों संतानवे इन पर कॉल करके और दवाब बनावे। मेहुरीना जिला कठियार बियार इंडिया हनट के लिए।